साथियों, जिनकी खुद की राजनीतिक जमीन खिस गई हैं, वो किसानों की जमीन चली जाएगी, किसानों की जमीन चली जाएगा का डर दिखा कर अपनी राजनीतिक जमीन खोज रहे। आज जो किसानों के नाम पर आंदोलन चलाने निकले है जब उनको सरकार चलाने का या सरकार का हिस्सा बनने का मोका मिला था उस समय इन लोगों ने क्या किया ये देश को याद रखना जरूरी है मैं आज देश स्वास्यों के सामने देश के किसानों के सामने इन लोगों का कच्चा चिठा भी देश के लोगों के सामने मेरे किसान भाई और बहनों के सामने आज मैं खुला करना चाहता हूँ मैं बताना चाहता हूँ साथियों किसानों की बाते करने वाले लोग, आज जूठे आंसु बहाने वाले लोग, कितने निर्दरी हैं, इसका बहुत बड़ा सबूत है स्वामिनाधन कमिटी की रिपोर्ट. स्वामिनाधन कमिशन की रिपोर्ट आई, लेकिन ये लोग, स्वामिनाधन कमिटी की सिफारिशों को, आठ साल तक दबा कर बैठे रहें, किसान आंदोलन करते थे, प्रदर्शन करते थे, लेकिन इन लोगों के पेट का पानी नहीं लिहला, इन लोगों ने ये सुनिश्चित किया, कि इनकी सरकार को किसान पर जाना खर्च न करना पड़े, इसलिए इस रिपोर्ट को दबा दो, इनके लिए किसान, देश की शान नहीं, इन्होंने अपनी राजनीती बढ़ाने के लिए किसान का समय समय पर इस्तमाल किया है, जब कि किसानों के लिए संबेदंसिल, किसानों के लिए समर्पित, हमारी सरकार किसानों को अन्रदाता मानती है, हमने फाइलों के धेर में फैंक दी गई, स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट बहार निकाला, और इसकी सिफारे से लागों की, किसानों को लागत का डेड़ गुना MSP हमने दिया,